Hello everyone, welcome to my YouTube channel Srijan Navachar. मैं अर्चना शुक्ला कक्षा चार की गणित की पुस्तक Ank jagat की Karya Pustika के साथ उपस्थित हूँ। आज हम लोग पुनरावृत्ति देखेंगे, फिर जितना भी इसमें अध्याय है उसको क्रमगत तरीके से देखते हुए चलेंगे। तो यहाँ देखिए पहला प्रश्न क्या है, समझो और बॉक्स में सही चिन्ह लगाओ, और चिन्ह आपको छोटे बड़े और बराबर का लगाना है। तो ये देखिए यहाँ पर चार हज़ार चार सौ अड़तालीस है तो चार हज़ार चार सौ चौरासी है। तो जिधर संख्या बड़ी होती है चिड़िया का मुँह उधर खुलता है। तो यहाँ देखिए यहाँ पर आपका बड़े का निशान लगा। यहाँ दोनों संख्याएं बराबर है तो बराबर का निशान लगा। और यहाँ नौ हज़ार नौ सौ अट्ठानवे बड़ा है, छियानवे छोटा है, तो यहाँ पर इसका निशान लगा। आगे देखिए, पढ़ो समझो और बढ़ते क्रम में संख्याओं को लिखो। यहाँ पर आपको क्या करना है, बढ़ते क्रम में यानी छोटे से बड़े की तरफ जाना है। जैसे हम सीढ़ी पे चढ़ते हैं, पहला स्टेप, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, उसी प्रकार से यहाँ पर आपको संख्याओं का ज्ञान कराना है बच्चों को। तो देखिए इसमें सबसे छोटी संख्या आपको क्या दिख रही होगी, तो सबसे छोटी संख्या ये है एक हज़ार। फिर आप दो हज़ार पे आइए, फिर तीन हज़ार में देखिए कि सबसे छोटी कौन सी है, तो सबसे छोटी ये है। उसके बाद अगर आप आएंगे तो सबसे छोटी चार सौ सतहत्तर है और उसके बाद तीन हज़ार छः सौ बावन है। फिर आगे हम बढ़ेंगे, एक उदाहरण के रूप में और यहाँ समझाया गया है कि जिससे बच्चों को एकदम क्लियर हो जाए। तो देखिए यहाँ सबसे छोटी संख्या हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए कि जितनी भी यहाँ पर संख्याएं दी गई हैं उसका पहला देखना चाहिए, तो सब में चार हज़ार है। अब चार हज़ार के बाद आपको देखना है कि इसमें सत्तासी, बयासी, पचासी, छिहत्तर, अठहत्तर कौन सी संख्या सबसे छोटी है, क्योंकि हम एक दो तीन चार इस क्रम में बढ़ते हैं। सीढ़ी के ऊपर जब चढ़ते हैं तो एक दो तीन चार स्टेप, जब उतरते हैं तो जितने स्टेप हम चढ़े रहते हैं, जैसे सोलह तो सोलह, पंद्रह, चौदह, तेरह इस प्रकार से होता है। तो सबसे छोटी संख्या हमारी क्या है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे चार हज़ार छिहत्तर, उसके बाद क्या है अठहत्तर, बयासी, पचासी, सत्तासी, इसी क्रम में हम इसको लिखेंगे। अब यहाँ देखिए कि संख्याओं को घटते क्रम में आपको लिखना है। घटते क्रम में यानी बड़े से छोटे की तरफ ये संख्या नीचे जाएगी, यानी हम सारे स्टेप चढ़ चुके हैं। अब अगर सत्रह स्टेप पे चढ़े हैं तो हमको सोलह आना है, यानी जितनी भी यहाँ पर आपको संख्याएं दिख रही हूँ दिख रही हैं, सबसे बड़ी संख्या आपको सबसे ऊपर वाली सीढ़ी पे लिखना है। तो यहाँ देखिए सत्तासी है, यहाँ पर सत्तर है, यहाँ साठ है, यहाँ तिरासी और यहाँ तिहत्तर है। तो सत्तासी सबसे बड़ा है तो हमने यहाँ लिखा। उसके बाद हम आठ पे जाएंगे तो तिरासी यहाँ पे हमने लिखा, फिर तिहत्तर पे आएंगे, फिर सत्तर पे आएंगे, फिर साठ पे आएंगे। एक उदाहरण के द्वारा और समझाया गया है। यहाँ पर देखिए सेम वही क्रम आपको देखने को मिल रहा होगा, सबसे बड़ी संख्या, उसके बाद वाली, उसके बाद, उसके बाद और लास्ट में उसके बाद वाली संख्या हम लिखेंगे। सीखना क्या है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार। हज़ार पे कौन सी गिनती है, सात, तो सात हज़ार, और सैकड़े पे चार, तो सात हज़ार चार सौ उनतीस। तो यहाँ देखिए आपको शब्दों में लिखना है।
फिर यहाँ तीन हज़ार छः सौ एक, पाँच हज़ार तीन सौ उन्यासी, तो यहाँ पूरा शब्दों में लिख दिया गया है। फिर आगे देखिए संख्याओं को अंकों में लिखें। अभी आपने शब्दों में लिखा, अब अंकों में लिखना है। पाँच हज़ार तीन सौ पच्चीस। अब इसको अगर आप नहीं लिख पा रहे हैं तो इस तरीके से लिखेंगे कि पहले पाँच हज़ार पाँच लिख लेंगे, फिर तीन लिख लेंगे। पाँच हो गया, तीन हो गया, फिर पच्चीस लिख देंगे। इस प्रकार से आपको यहाँ संख्या प्राप्त हो जाएगी। आठ हज़ार सात सौ एक, तो आठ लिख लेंगे और सात लिख लेंगे और फिर एक है हज़ार सात सौ एक और दहाई की जगह हम शून्य या ज़ीरो लिखेंगे। तीन हज़ार दो, अब पहले तीन लिख लेंगे। अब दो है यानी इकाई हमारा दो है, तो हमें क्या करना, दहाई और सैकड़े पर भी ज़ीरो लिखना है। इस प्रकार तीन हज़ार दो लिखेंगे। अब इस प्रश्न को देखिए कि एक विद्यालय में बालकों की तीन हज़ार चार सौ पचासी पुस्तकें वितरित की गईं, यानी विद्यालय में जो बालक हैं उनको तीन हज़ार चार सौ पैंसठ पुस्तकें वितरित की गईं और बालिकाओं को चार हज़ार तीन सौ तिरासी पुस्तकें वितरित की गईं। ज्ञात करो कुल कितनी पुस्तकें वितरित की गईं। जहाँ कुल की बात आती है तो वहाँ हम जोड़ते हैं बच्चों। तो यहाँ देखिए बालकों को वितरित पुस्तकें यहाँ लिखेंगे और बालिकाओं को वितरित पुस्तकें यहाँ लिखेंगे और कुल पुस्तकें सात हज़ार आठ सौ अड़तालीस यहाँ लिखेंगे। फिर देखिए यहाँ पर उत्तर की जगह दी गई, यहाँ उत्तर लिखिए और कुल पुस्तकें आपको लिखना है। अब आगे बढ़ते हैं, सही संख्या ज्ञात करो। अब इसमें क्या है, हमें जोड़ना है और सही संख्या कुछ यहाँ मिसिंग है उसको लिखना है। देखिए यहाँ आपका ज़ीरो हो गया, इसको जब हम जोड़ेंगे तो यहाँ यहाँ जो संख्या आएगी उसको भर देंगे। अब यहाँ देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर भी वही काम करना है, संख्याएं मिसिंग हैं उसको हमें जोड़ना है। फिर आगे देखिए सेम वही फंडा, इसको जब जोड़ेंगे तो उसी आधार पर यहाँ पर लिख देंगे, जो रेड बॉक्स है जो खाली है उसको लिखेंगे। अब यहाँ थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा कि यहाँ हमने जोड़ा, फिर यहाँ कितनी संख्या आएगी कि यहाँ तीन आएगा, इस प्रकार से आप करें। फिर यहाँ देखिए पूरा कर दिया गया है। तो आगे देखिए कि इसको भी हल करना है कि चार पाँच दो तीन से बनने वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याएं लिखें तथा दोनों में अंतर ज्ञात करें। जब अंतर की बात आती है तो वहाँ घटाया जाता है। तो सबसे बड़ी संख्या हमने यहाँ ऊपर लिखा और सबसे छोटी संख्या हमने नीचे लिखा। फिर हमने इसको यहाँ पर माइनस किया, घटाया, फिर उत्तर यहाँ लिखा और दोनों में अंतर ज्ञात हुआ इतना। समझो और गुणा करो। फिर यहाँ क्या करना है, आपको गुणा करना है, एक अंकीय गुणा है ये। पहले जब हम गुणा करते हैं उसका नियम क्या होता है, इसको इससे, इसको इससे और इसको इससे करते हैं तो हमें उत्तर प्राप्त हो जाता है। फिर नीचे देखिए कि एक मेज का मूल्य छः सौ पैंसठ रुपये है, तो ऐसी ही चार मेज़ों का मूल्य ज्ञात करो। जब उसी प्रकार से किसी भी चीज़ को ज्ञात करना होता है तो वहाँ पर गुणा किया जाता है। एक मेज का मूल्य इतना है तो चार मेज़ों का मूल्य गुणे चार, तो दो हज़ार छः सौ साठ रुपये यहाँ देखिए उत्तर लिख दिया गया। ये देखिए कि यहाँ पर दो अंकीय गुणा है, तो आप सत्रह का पहाड़ा अगर याद है तो आप कर सकते हैं, नहीं याद है तो पहले सात का इससे, फिर इससे, फिर इससे करेंगे, फिर अपने घर के नीचे यहाँ पर ताला लगाएंगे, फिर एक का करेंगे, फिर इसको हम जोड़ देंगे, प्लस कर देंगे। उसी प्रकार से तेरह का पहाड़ा याद है तो ठीक है, नहीं पहले तीन से गुणा कर लेंगे, फिर एक से गुणा कर लेंगे और इसको भर देंगे। ये देखिए कि कक्षा तीन के प्रत्येक विद्यार्थी के पास चार चार पुस्तकें हैं। यदि कक्षा में सैंतीस विद्यार्थी हैं तो कुल पुस्तकों की संख्या बताओ। तो प्रत्येक विद्यार्थी के पास पुस्तक है चार, कक्षा में कुल विद्यार्थी हैं सैंतीस, तो यहाँ हम सैंतीस को यहाँ देखिए चार से गुणा करेंगे तो एक सौ अड़तालीस कुल पुस्तकें यहाँ पर आएंगी। उत्तर की जगह लिख दीजिए। फिर यहाँ देखिए भाग आ गया। भाग का वही फंडा है कि दो का पहाड़ा पढ़िए, तीन से ज़्यादा ना हो तो दो एक कम दो आ गया, फिर हमने माइनस किया तो एक आ गया, फिर नीचे की संख्या नीचे उतार ली जाती है अगर ये संख्या छोटी है तो इससे। फिर यहाँ देखिए दो आठ सोलह आ गया और यहाँ ज़ीरो आ गया। उसी प्रकार से हम तीन का विभाग कर लेंगे। दी गई भिन्नों के अंश व हर लिखो। अगर आपको गणित के कुछ और वीडियोस चाहिए, नवाचार चाहिए, अगर आप भिन्न भूल जा रहे हैं, आपको नहीं समझ में आ रहा है, तो Srijan Navachar के प्लेलिस्ट में आपको गणित के नवाचार के रूप में मिलेगा, वहाँ जाके ज़रूर समझिए, बहुत ही आपको लाभ होगा सीखने और सिखाने में। तो सबसे बड़ी बात, यहाँ एक बटे दो लिखा है तो उसको याद करने के करिए कि एक जो है वो अंश है, यानी एक मम्मी है और दो बच्चे हैं, तो मम्मी बटे बच्चे के रूप में याद करिए कि मम्मी छत पर यहाँ बैठी और बच्चे को डांटती है, हर हट जाओ वहाँ से। तो इस प्रकार से हमको अंश और हर हमेशा याद रहेगा, क्योंकि बच्चे गल, गलती क्या करते हैं, हर को अंश और अंश को हर कह देते हैं। जब उनको ये याद होगा कि मम्मी ऊपर से बच्चों को हर के रूप में डांटती हैं तो मम्मी अंश हैं और बच्चे हर हैं। तो यहाँ देखिए अंश एक है और हर दो है, यहाँ अंश दो है और हर चार है। भिन्नों के मध्य खाली स्थान पर यहाँ देखिए बड़े और छोटे का निशान लगाना है। तो यहाँ देखिए कौन सी भिन्न बड़ी है उसके आधार पर पाँच बटे छः बड़ा है। सेम यहाँ भी यही हुआ, तो जिसकी मम्मी बड़ी होंगी और बच्चे एक से होंगे वो भिन्न बड़ी होगी। तो यहाँ देखिए इस पर निशान लगा, यहाँ उसी तरीके से इस पर निशान लगा। भिन्नों को घटा कर लिखें और ऊपर वाली संख्याएं आपस में घट जाती हैं। तो तीन में जब हमने एक घटाया दो आता है, दो बटे चार, ये दोनों दो से कट सकते हैं तो दो एक कम दो, दो दूना चार, इस प्रकार से आप कर सकते हैं। यहाँ देखिए सेम उसी प्रकार से बताया गया है। यहाँ देखिए कि बिंदुओं को मिलाओ और बनी आकृति की भुजाओं को नापकर परिमाप लिखो। तो यहाँ जो बिंदु है उसको आपको लंबाई चौड़ाई नापना है, अपने हिसाब से लिखना है। मैंने यहाँ लिखा हुआ है, आप अपने आधार पर पहले इसको स्केल से नाप लें। तो जो सामने की भुजाएं होती एक होती हैं चार चार आठ, और सामने की एक होती हैं नौ दस ग्यारह बारह, इसी आधार पर किया गया है। रिक्त स्थानों पर लिपि आधार पर समतुल्य संख्या भरो, यानी लिपि के आधार पर यहाँ तीन लिखा गया है तो यहाँ तीन हिंदी में है और यहाँ तीन आपकी अंग्रेज़ी में लिखा गया। यहाँ देखिए दस इस प्रकार से है तो यहाँ लिखा है तो यहाँ दस हिंदी में और यहाँ इंग्लिश में।
यहाँ बारह लिखा गया है और इस प्रकार बारह यहाँ हिंदी में लिखा गया है और दस का चिन्ह ये होता है तो एक पाई खींचेंगे तो ग्यारह और दो करेंगे तो बारह, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। आगे देखिए, रुपए और पैसे आपको अलग अलग जोड़ना है। तो यहाँ क्या ध्यान रखना है, इसको जब हमने जोड़ा इतना आया और इसको जोड़ा इतना आया, तो आप हमेशा ध्यान रखिए कि अगर ये संख्या घटाने में कम है तो हम यहाँ से लेंगे और अगर जोड़ने में ज़्यादा आ गया तो इसको देंगे, लेकिन ये अलग अलग ही संख्या जोड़ घटाकर लिखी जाएगी। तो इस प्रकार है। यहाँ देखिए, इसको हमने घटाया, पाँच में तीन घटाया तो दो आया। अब ज़ीरो से तो दो घट नहीं सकता, यहाँ से हमने उधार लिया, दस दस में से दो घटाया तो आठ आया और यहाँ आठ आठ बचा, इसने इसको दे दिया तो ज़ीरो हो गया और पाँच में से आठ आया, तो इस प्रकार से हम कर सकते हैं। और आगे देखिए कि इसमें दिया गया है कि वर्ष 2008 और 2009 के दिनों की संख्या के योग ज्ञात करना है, यानी जोड़ के आपको बताना है कितनी संख्या थी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ लिखा गया है, विद्यालय में 25 अक्टूबर से 10 नवंबर तक खेल प्रतियोगिता हुई, कितने दिनों तक प्रतियोगिता चली। तो अक्टूबर जो हमारा 31 का महीना होता है और 10 उसमें और जोड़ देंगे तो 16 दिन तक ये प्रतियोगिता चली। देखिए यहाँ घड़ियों का ज्ञान कराया गया है, घड़ियों को देखकर समय लिखो। तो यहाँ देखिए एग्जैक्ट आठ बज के तीस मिनट हो रहा है और यहाँ दस बज रहा है। तो यहाँ पर फिर हम आगे आएंगे तो सेम वही फंडा है। आपको सबसे पहले जब हम जोड़ेंगे तो यहाँ पर देखिए ग्राम को अलग और क्रियाग्राम को अलग करेंगे। यहाँ भी यही है, यहाँ घटाना है तो यहाँ पर हम घटाना करेंगे और यहाँ पे भी आपका घटाना है तो हम इसको करेंगे। यहाँ धुंधला हो गया था तो मैंने दोबारा लिखा है कि 3125 मिलीलीटर में कितने लीटर होते हैं। तो एक लीटर में लीटर होते हैं तो उसी आधार पर हम लीटर को लिख लेंगे। फिर हम क्या करेंगे, 3125 को 1000 से भाग दे देंगे तो फिर हमें आ, लीटर प्राप्त हो जाएगा। फिर सत्तावन लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं, तो यहाँ एक लीटर में 1000 मिलीलीटर है तो सत्तावन गुणे एक हज़ार करके तो सत्तावन हज़ार मिलीलीटर हमको प्राप्त हो जाएगा। फिर यहाँ देखिए वही मिलीलीटर को मिलीलीटर में जोड़ेंगे, जैसे यहाँ पाँच आया तो यहाँ क्या करेंगे हम, छः और पाँच कितना हो गया ग्यारह, हासिल आया एक, तो यहाँ पाँच पाँच दस ग्यारह एक बारह, हासिल यहाँ एक चला जाएगा, पाँच चार नौ एक दस के ज़ीरो और दो है तो यहाँ पे एक है तो यहाँ पर दो हो जाएगा। इसी तरह इसको भी हाँ। फिर आगे देखिए कि तेल विक्रेता के पास अठहत्तर लीटर 250 मिलीलीटर मिट्टी का तेल है, उसने उनसठ लीटर 500 मिलीलीटर मिट्टी का तेल बेच दिया। बताओ अब उसके पास कितना मिट्टी का तेल बचा। कुल तेल लीटर में और मिलीलीटर में यहाँ लिखा गया अठहत्तर, बेचा गया उनसठ और यहाँ 250 मिलीलीटर 500। फिर हम उसी आधार पर इसको क्या करेंगे, तो यहाँ देखिए यहाँ ज़ीरो हो गया, यहाँ पाँच हो गया और यहाँ पर सात हो गया, तो यानी कुल शेष उसके पास बचा अट्ठारह लीटर सात सौ पचास मिलीलीटर। आगे देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है कि मीटर को सेंटीमीटर में बदल कर लिखना है। बारह मीटर में कुल कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, तो बारह गुणे सौ बराबर बारह सौ सेंटीमीटर। अब सत्रह मीटर पच्चीस सेंटीमीटर में कुल कितने सेंटीमीटर होते हैं तो ये लिखना है। तो यहाँ पर देखिए सत्रह मीटर, तो उसी आधार पर सत्रह सौ हम कर लेंगे सौ से गुणा करके और धन पच्चीस जोड़ के सत्रह सौ पच्चीस यहाँ पर लिख देंगे। अब आगे देखें, फिर वही आपको सेंटीमीटर और मीटर को जोड़ना है उसी आधार पर, और यहाँ भी आपको सेंटीमीटर और मीटर के आधार।